Hi guys, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे कि आपका यूएएन नंबर जो आपका पीएफ रहेगा ओल्ड अकाउंट में से नए अकाउंट में आपको कैसे transfer करना है। जैसे कि आप कंपनी चेंज कर देते हो, एक कंपनी से दूसरे कंपनी में आप जाते हो तो आपका प्रीवियस का जो भी पीएफ का अमाउंट रहेगा आपका प्रीवियस अकाउंट में ही रहेगा, तो आपको न्यू अकाउंट में कैसे जाना है, मतलब कैसे transfer करना है। ओके, चलो कोई भी एक ब्राउज़र आपको ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं गूगल क्रोम ओपन करता हूँ और वहाँ पे सिंपल सा टाइप करता हूँ यूएएन पोर्टल, और जैसे ही टाइप करके एंटर कर देता हूँ तो फर्स्ट ऑप्शन मुझे दिखाएगा यूनिफाइड पोर्टल एम्प्लॉय, उसके ऊपर मुझे सिंपल सा क्लिक करना है। तो मुझे एक नॉर्मल सा जो है ना पोर्टल ओपन हो जाएगा एम्प्लॉय का। ओके, ईपीएफओ का पोर्टल ओपन हुआ है। मुझे यूएएन नंबर टाइप करना है और उसके बाद पासवर्ड भी मुझे टाइप करना है। उसके बाद सिंपल से हमें साइन इन करना है यूएएन और पासवर्ड के बाद। तो आपको जो है ना मेन पेज, लॉगिन पेज आपको दिखाई देगा। तो आप देख सकते हो लॉगिन पेज आ चुका है। तो आपको सिंपल से मैं E-nomination का कट कर देता हूँ। ओके, क्लोज कर दिया वो टैब को, और आपको सिर्फ जाना है ऑनलाइन सर्विस पर। ऑनलाइन सर्विस में आपको बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे, claim, one member transfer, track claim status. तो आपको सिंपल सा one member one PF account transfer request पे हमें क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको नीचे डाउन में जाना रहेगा। ओके, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ओके, कि member has option to choose claim form. Okay, तो आपको सिंपल सा जो है ना यहाँ पे प्रेजेंट एम्प्लॉयर पे आपको क्लिक करना है ताकि आपका प्रेजेंट एम्प्लॉय अप्रूव कर सके कि हाँ ये बंदा हमारे पास ही वर्क कर रहा है। उसके बाद गेट डिटेल्स पे क्लिक करना है हमें सिंपल सा। गेट डिटेल्स पे कैसे भी क्लिक करते हो तो नीचे यहाँ पे ऑप्शन आ गया है। तो आपको कौन से कंपनी का जो आपको जो है ना पीएफ आप करेंट अकाउंट में transfer करना चाह रहे हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं क्विज कॉर्प का जो है ना सेलेक्ट कर रहा हूँ, मुझे वो आपको करंट इसमें चाहिए। तो उसके बाद नीचे मुझे सेलेक्ट करना है मेंबर नेम के अंदर सिर्फ चेक इन करना है और मैं डाउन ले लूंगा। डाउन लास्ट में आपको जो है ना यहाँ पे लिखा हुआ है कि note OTP will be send to your Aadhaar link. तो मैं चेक इन करूंगा यस, उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक करूंगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ओटीपी सेंट सक्सेसफुली। तो मेरा जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर रहेगा उसमें ओटीपी आ जाएगा। तो मैं देखता हूँ कुछ ओटीपी आया है क्या। समटाइम ओटीपी का इश्यू भी होता है। ओके, क्या ओटीपी नहीं आता है, सर्वर बिजी होता है। ओके, समटाइम आपको ओटीपी नहीं आया है तो आप जो है ना गेट ओटीपी फिर से आप क्लिक कर सकते हो। मैं थोड़ी देर वेट करके देखता हूँ कुछ सेकेंड्स, अगर नहीं आता है तो फिर से मैं गेट ओटीपी पे क्लिक करूंगा।
जैसे कि मुझे कुछ ओटीपी नहीं आया तो मैं फिर से एक बार क्लिक करके देखता हूँ गेट ओटीपी पे। तो गेट ओटीपी पे मैं क्लिक करूँगा, लोड ले रहा है। Okay, OTP send successfully, okay कर देता हूँ मैं। ओके, मुझे ओटीपी आ चुका है। अभी मैं ओटीपी एंटर करना रहेगा आपको यहाँ पे। मैं अपना ओटीपी एंटर कर दी, कर दिया हूँ। उसके बाद आपको सिंपल सा सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे तो लोडिंग का पूछ रहा है ये, मतलब थोड़ा टाइम लेगा ये सबमिट होने के लिए। ओके, जैसे कि आप देख सकते हो status has been track from, okay, claim has been successfully submitted. तो मेरा क्लेम सबमिट हो चुका है। ठीक है, आप इसी तरीके से जो है ना आपको कितने भी जो है ना प्रीवियस आप कंपनी में किया होगा वो प्रीवियस का अमाउंट आपके करंट अकाउंट में अगर आप transfer करना चाह रहे हो तो सिंपल सा आपको ये प्रोसेस फॉलो करके आपका प्रीवियस का जो भी अमाउंट है, जो एम्प्लॉयर का शेयर, जो एम्प्लॉय का शेयर रहेगा, वो सभी आप जो है ना transfer कर सकते हो ईजी से। इस तरीके से आपको सिर्फ इतना सबमिट करके छोड़ देना है, तो आपका एम्प्लॉयर चेक करेगा, करंट एम्प्लॉयर, और ऑटोमेटिक जो है ना वो अप्रूव कर देगा। जैसे कि आप देख सक रहे हो हमने यहाँ पे रिक्वेस्ट रेज किया है तो यहाँ पे लिखाई भी दे रहा है कि tracking ID, previous account number. Okay, तो आप इजी से जो है ना ऐसा कर सकते हो। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर मिलूंगा नए वीडियो के साथ।